अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Carrot ki kheer, बहुत ही tasty और जो चावल की खीर खाना पसंद करते हैं ये उससे भी अच्छा टेस्ट देने वाली खीर है। तो ज़रूर देखिए और ज़रूर बनाइए। तो मैंने इसके लिए दो Carrot को अच्छे से छीन क्रश कर लिया है और मैंने चार से पाँच चम्मच चावल को दो घंटे के लिए भिगा दिया था और अब इसे मिक्सर में पीस लूँगी। तो बड़ा सा बाउल ले लिया है और इसमें मैं दो चम्मच जितना घी डाल रही हूँ और वो जो क्रश किया हुआ गाजर है मैं उसमें ऐड कर दूँगी। तो गैस की फ्लेम मेरी मीडियम है, नो लो भी नहीं है और हाई भी नहीं है। और मतलब जो मैंने गाजर को डाला है ना उसे दो मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से पकाऊँगी। बहुत ही यमी सी टेस्ट है इसका और मैं चाहती हूँ कि जो मेरी ये recipe देखते हैं वो एक बार ज़रूर बनाएं। इंशाअल्लाह उस, उनको ये recipe अच्छी लगेगी, तो ट्राई ज़रूर कीजिए। बहुत ही बढ़िया टेस्ट है और गाज गाजर healthy है तो हमें healthy चीज़ अपनी फैमिली को और ख़ुद को भी खाना बहुत ज़रूरी है। और सर्दियों के महीने में ही अच्छे और रेड रेड हमें गाजर मिलते हैं, तो ज़रूर बनाइए। तो बहुत ही सिंपल recipe है, लेकिन बहुत ही सिंपल तरीके से, लेकिन बहुत ही टेस्टफुल recipe है। तो देखिए मैंने पाँच मिनट गाजर को अच्छे से मीडियम आंच पे पका लिया है और अब जो राइस मैंने भिगो के पीस ली थी ना, मैंने जो अभी आपको बताया, वो इसमें शिफ्ट कर रही हूँ। और चावल डालने के बाद भी मैं पाँच मिनट के लिए इसे पकाऊंगी गाजर के साथ। बहुत ही मतलब सिंपल से स्टेप है, लेकिन वन बाय वन फॉलो करोगे तो जैसे मैंने खीर बनाई है वैसी ही आपकी खीर बनेगी और बहुत ही tasty बनेगी। तो ज़रूर बनाइए दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कमेंट करना मत भूलना, क्योंकि मुझे आप सबके कमेंट पढ़ना बहुत अच्छे लगते हैं कि कोई मे-, मेरी recipe देखकर मुझे कुछ एडवाइस दे या मुझे थैंक यू कहे कि ये recipe बहुत अच्छी है, या उनको ये recipe बनाने के बाद टेस्ट कैसा लगा मैं जानना चाहती हूँ और प्लीज़ मुझे बताइए। तो आधा लीटर मैंने दूध लिया है, फुल फैट है। अगर आपके पास नॉर्मल दूध जो हम पैकेट्स भी यूज़ करते हैं वो भी यूज़ करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो आपके पास अवेलेबल है आप उनसे खीर बना सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट है ना। मैंने इसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड किया है जो हमारे पास घर में अवेलेबल रहता है ना, मैंने वही यूज़ किया है। इसमें मैंने कलर ऐड नहीं किया है दोस्तों। आपको ये कलर देख के ऐसा लगता होगा कि मैंने इसमें कोई कलर डाला, बिल्कुल भी नहीं। ये हमारे गाजरों का कमाल है जो इतने रेड रेड और इतने मतलब बहुत बढ़िया से थे, तो उसके वजह से खीर में अच्छा सा कलर आ गया था। तो अगर आपके पास गाजर के कलर मतलब बढ़िया नहीं है तो अगर कलर डालना चाहते हैं डाल सकते हो, लेकिन ऑप्शनल है, कोई ज़रूरत नहीं है। टेस्ट इतना बढ़िया आता है तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी अगर आपको डालना है तो केसर भिगो के दूध में डाल के डाल सकते हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपको ऐसी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन गाजर ही हमारा बढ़िया रंग डालते थे। और देखिए मेरे वहाँ इतनी धूप आती है ना आफ्टरनून टाइम तो इसकी वजह से आपको इतना मतलब साइन साइन दिख रहा है, लेकिन बहुत ही बढ़िया खीर थी दोस्तों, ज़रूर बनाइए और हेल्दी रहिए। और ये नई नई रेसिपी हम जब बनाते हैं ना तो सच में खुशी होती है कि यार बहुत अच्छा टेस्ट है। तो बनाते रहना चाहिए ऐसा कुछ कि हमारी फैमिली भी खुश रहे। और क्या चाहिए हमें? तो देखिए ये अब ये एक पॉइंट मैं आपको बताना ज़रूर चाहूँगी कि गाजर और राइस दोनों अच्छे से पकने के बाद और थोड़ी गाढ़ी होने के बाद हम फिर ही इस, इसमें शुगर डालेंगे क्योंकि शुगर भी अपना पानी मतलब रिलीज़ करता है। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिए कि जब तक हमारा दूध में चावल और गाजर अच्छे से पक ना जाए और जब तक गाढ़ी ना हो जाए थोड़ी सी तब तक हम इसमें शुगर नहीं ऐड करेंगे। तो हमारी खीर ऑलमोस्ट गाढ़ी हो गई है जितनी मुझे चाहिए। उसके बाद मैंने इसमें सेवन चम्मच हाँ सात चम्मच भरकर मैंने शुगर ऐड की है। इतना मीठा मेरे, मुझे इतना ही चाहिए और मेरे ख्याल से खीर इतनी ही मीठी परफेक्ट रहती है। लेकिन फिर भी अगर आपको कम डालना है तो कम भी डाल सकते हो, ज़्यादा करना चाहते हो तो ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा ना करें तो बेहतर है, सात चम्मच काफ़ी रहती है। तो बहुत ही परफेक्ट माप आपको बता रही हूँ, बहुत ही tasty बनी थी दोस्तों। और मैं चाहती हूँ कि मेरे व्यूवर्स ही मेरी रेसिपी फ़ॉलो करें और बनाएँ। तो सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी आपको ज़रूर कमेंट में बताइए। तो इस, ये खीर बनाते हुए मुझे 20 मिनट मिनिमम लगे थे, थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन बहुत ही फटाफट बन गई थी। तो देखिए मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स में बादाम डाल रही हूँ और अगर आप चाहो तो कोई और फ्रूट मतलब ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो जैसे आपको पसंद हो। तो बस इसे ड्राई फ्रूट बादाम डालने के बाद भी मैं इसे पाँच मिनट और पकाऊंगी और उसके बाद गैस की फ्लेम बंद करके इसे रूम टेम्परेचर पर करके उसके बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी, फिर मैं इसे सर्व करूँगी। तो वैसे अगर आप फ्रिज में रख के नहीं खाना पसंद करते हो तो इसे रूम टेम्परेचर पर करके भी खाओगे तो बढ़िया ही लगेगी। तो सिंपल सी रेसिपी हमारी 20-25 मिनट में रेडी हो गई थी। उसके बाद मैं इसे देखिए आपको बता रही हूँ इसकी गाढ़ापन मतलब ये परफेक्ट बन गई थी, बहुत पतली भी नहीं, बहुत गाढ़ी भी नहीं, परफेक्ट थी और टेस्ट तो लाजवाब था। तो बस इसे मैं बाउल में सर्व करूँगी और इसे मैं फ्रीज़ में रख दूँगी और इसके बाद अपनी फैमिली को अच्छे से खिलाऊँगी। तो आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कमेंट कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर देना। दुआ में याद, अल्लाह हाफिज़।